हमें किसी तरह बिक पी तक करिश्मा सिंग से पहले पहुचना होगा ताकि ये केस हम क्रैक कर सकें दिवान जी कहां रह गए जो ही कहिए सहर हम है डिवान जी अब ये कौन सा नया टन्टा है क्या ये वे ये क्यो गेत व्लिया या ये योड़ अपने गूम रहे है उसके हिसाब से कि पुषपा जी अपने जमाने की प्रख्यात कलाका रह चुकी है, मैं थर्ड एक्टर तो? सर तो उनके अनुसार, कैरेक्टर चाहे कोई भी हो लेकिन उस पर जान डालने के लिए ना सर, फील आनी बहुत ज़रूरी है तो दिवान जी, अगर कल को आपको किसी केस के लिए सीरियल किलर की अक्टिंग करनी पड़ जाए तो क्या करेंगे आप? अक्टिंग में जान डालने के लिए रात को चाकु लेके निगल जाएंगे शैर की गलियों में लोगों का मडर करने सर अब तो आप मेरी चलिए, फोन कीजिये, फोन कीजिये अहाँ, और सर ये मैं लेकर आया हूँ प्राइवेट नमर जैसा आप में गहा था ठीक, ठीक, आप फोन कीजिये, और उतना ही बोलियेगा जितना मैंने आपको बताया बीच-बीच में मैं बताता रहूँँ आठी सर, सर एक सिर्वाजा बंगा तो हम रेडी सर, क्योंजे अलो, अलो, बीच-बी आवाज, आवाज बल्ला, हबीबी, मेरा बीरादर, मेरा बाई, मिस्टर बीच-बी, कैसा है तुम हम इंडिया आ गई, तुमसे मिलने के लिए आई, बोलो, डील के लिए कप और कहा मिलती कौन बोल रहा है कौन बोलती हम साथ समंदर पार से तुमको मिलने आती अरे दिभान जी कौन से साथ समंदर पार हम इतना दूर से तुमको मिलने आती और तुम हमका पूछती के कौन बोलती अरे तुम जो खरीती वोही हम बेचती हम तील के वास्ते आती हम अपने साथ बहुत सारा हाम का पेटी लाती इतना जादा लाती के हमारा पूरा प्राइबेट जेट भर जाती और इतना भर जाती के 8-10 पेटी अपने आप इंडे नोशन में गिर जाती हाँ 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 बुडबक्ट अलो तील गोचे हम मजाक करती अब बोलो तुम हमको डील के लिए मिलती या नहीं मिलती वरना हम अपने मुलुक वापस जाती देखेए मेरी एक डील अल्रेडि फिक्स है तो हम कल कल नहीं अप भी अप भी इधर अप इधर होती वरना हम अपने मुलुक वापस जाती गुडबाए औरे को वाच पर देख नई नई सुनीये सुनीये मैं मैं आती मैं आती आप बोलिये मतलब मैं आता आप बोलिये कब और कहा आना है? काल जाट 11 बजे हम तुम्हारा वापर वेट करती तुम आती तो ठीक वरना हम अपने मुलुक वापर जाती सायो नारा सायन पारा होटल काल पीट वापर आके हम तुमको फोल करती फिर हम तुमको मिलती मतलब समझ गया मैं 11 बजे आपके बताय हुई जगा पर पहुंच आऊँगा ठीके पला हभी भी हम फोल रखती या हुआ सर कितनी ओवर एक्टिंग करते हैं दिवान जी पुषपा जी को खबर नहीं होगी कि उनका इतना बड़ा कॉम्पिटिटर हा गया सब फ्लो फ्लो में निकल गया सर पर छोड़िये ना हमारा काम तो हो गया बस गया ना बिक भी हमारे जाल में अपनी वो चाइनीज दील छोड़कर आ रहा है हमारे पास में बस सर अब बस उसे सबूत के साथ जाकर दबूच लेना है बस इतना असान नहीं है दिवान जी इंतुदार में थी इसलिए हमें कुछ ऐसा करना होगा कि ये दोनों ये बिक भी और पूरे हथियार हमारे शिकंजे में आ जाए आदाब जी करिये हम तयार बताईए क्या करना है तिवान जी कौन है ये अरे सर हम नहीं जानते हैं हमने सिफ शेक का गेटब लिया पर ऐसे है क्या करना है हम तयार है पुषपा जी जैसा मुने आपको कहा था ना प्लैन के अकॉर्डिंग सेम टू सेम वैसा ही होना चाहिए जी जी सर बिल्कुल सब कुछ प्लैन के ही हिसाब से होगा सर लेकिन आपके नहीं हमारी ऐसा फेलेंगे ऐसा फेलेंगे कि आपका ये पूरा प्लैन ही फेल हो जाएगा आये आये पुषबच आप तयार्तो है ना हाँ शरीमान दिवान आप मिश्चिंत रहे कुछ गडबड नहीं होगे ठीके पर मेर्बानी करके आपकी ओवर एक्टिंग मत करियेगा प्लीज वो लोगा आगे मैं मैं जा ने ने आप रुके न हम जाते हैं न संबल के इस कनीज को सेवा का मौका दीजी वाल्ला हभी बी ओई बिग बी आजा कैसा है मेरा पिरादर तुमका मिलने के लिए हम कितना तडपती क्या हुआ तुम खास्ती क्यू सब ठीक है सब ठीक है क्या है कि हमको यह भुकम टाइप भाईचार्या की आधत नहीं है ना अभी हमें वो सेंपल दिखाओ अब भी दिखा थी सेंपल सेंपल लाओ यह लो बीरादर शुक्रिया सर लेकिन मैंने आपको सेंपल दिखाने को बोला था सेंपल अरे कैसा बात करती बिरादर यही तो सेंपल है इसे का के तुबारी तब्यत खुश हो जाती इससे अची कॉलिटी मिल जाए तो तुम हमारा नाम बदल देती क्यों कातुर है ने सब से बेश कॉलिटी जिल्ले इलाही बवाल बहुत ही लाजवाब है अरे क्या मजग चल रहा है मैंने आपको हत्यारों के सेंपल दिखाने के लिए बोला था हत्यारों के बास समझ में आई अरे बिरादर तुम गुस्सा क्यों होती हम तो सिर्फ तुमारा टेस्ट ले रहा था और यह बदाम खिला के हम तुमारी इज्जत आफजाई कर रही थी तुमारी खेरमक्टम कर रही थी हमारे महबबत से नवाद रही थी दिखाती है दिखाती है तुमको जो सैंपल देख येलो विरादर, सबसे टॉप माल, चेक करो नॉट बैट, लेटेस है लेकिन क्या थोड़ी, ज्याम हो रही है फिर से ट्राई करो, फिर से ट्राई करो करते हैं, ट्राई करते है चेक करो, बोड़ी गड़ बड़ तो नहीं है कोई बड़ यहां पर है, जहां पर अरहां में तो फैलने की जरुएत ही नहीं पड़ी, यहां दीवान जी की ओवर एक्टिंग नहीं सब गुड़ कोबर कर दिया अधाप, अधाप, हाई, पठी-पठी, आयाँ जादा इंतजार तो नहीं करवाया हमने आपको नहीं बिलकुल नहीं, इंफाक्ट हमने आपके लिए फिल्टर कॉफी पहले से ओर्डर कर दिया, शुक्रिया वैसे जब सब कुछ इतना सही चल रहा है तो क्यों ना बात आगे बढ़ाई जाए, मतलब अम्मी से बात करके निकाह की डेट फिक्स कर लेते हैं बहुत जल्दी में आप आपको देखने के बाद, अब खुद कोई अखीन दिलाना चाहता हूँ कि यह कोई ख्वाब नहीं है, अखीकत है और वैसे भी कोई बेवकूफी होगा, जो मतलब आपसे शादी करने में लेट करेगा अपने आख्री बार किसी सवाल का सीधा सीधा जवाब कब दिया था, मतलब नॉर्मली आप मजाग कर रही हैं ना? बिलकुल नहीं उठा लेजी, it's okay एक माड़ी अलो अभी आप जाने वाले थे ना साथ में अरे समझो कर ये असीनाजी के साथ है ठीक है आते है कहीं जाना है? वो एक अरजेंट मीटिंग थी पहले अबब जाने वाले थे फिर उनकी तबियत नासाज हो गई तो मुझे जाना पड़ रहा है I hope you don't mind No, no, of course not नहीं एक छोटा सा काम था बस अच्छा नहीं हम इसले पूछ रहे थे कि अगर आप चाहे तो हम आपके साथ चल सकते हैं इस बहाने थोड़ा सा साथ में वक्त बितालेंगे if you're comfortable मुझे बहुत कुछी होती but I'm sorry अपनी परस्नल अप्रोफेशनल लाइफ मिक्स नहीं करता हूं उनको अलग अलग रखना ही पसंद करता हूं I hope you don't mind no no of course not बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं प्लीज आप जा सकते है okay bye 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 बात में फोन करेगा जरूर yeah no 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 chong अब रेट पे कोई बात नहीं होगी हमारी बात हो चुकी है न और बिक्बी ने जो रेट तै किया है वही मिलेगा नहीं, बिक्रीए पर भानली पह नदी किया करोंगा कि अजय इस दुए यहा रेंड Adventhing नदी उननदी ज़्तूमेंस कैमींत में लुटुमायिंट में इस कमींटमेंट मैं बइक भेक बात करोंगा इधर आउ, इधर आउ, हाथ उपर सबके, गन रखो, नीचे रखो, नीचे रखो, और अगर किसी ने भी यहां से भागने का कोशिश किया, तो भार पुलिस का बारात है, आप सबकी स्वागत के लिए समझे, अपकी होने वाली लाइफ पार्टनर नहीं नहीं बोलिए कोई गंदी सी शायरी बोलिए कोई पुराना सा घटिया सा डायलोग बोलिए हम इस घटिया मेंटालिटी से परिशान हो चुके हैं कि औरतों को बेवकूफ बनाना बहुत आसान है क्या लगा कि आप मिठी मिठी बाते करेंगे जजबातों के खयाली पुलाओ पकाएंगे और हम फस जाएंगे हम पहले से ही जानते थे कि आपका मकसद कुछ और है और वो क्या यही जानने के लिए हम आपको जहांसा देते रहे और वो था ये, हथ्यारों की तसकरी, आम्स डीलिंग, मैंने बोला था ना बाहर वो थत्रा है, चुपरो, क्या लगा तुमे, कि तुम हमसे शादी कर लोगे, और हमारा द्यान तुमारे इस काले धंदे पर कभी नहीं जाएगा, बड़ी बे-मुर्रवत निकली महबबत हमारी कि तुछ तक पहुची भी, तो हमारे फना हो जाने के बाद, चलें, काना तुम, अबिब्ध, गंस नीचे कराने, तो खोपड़ी उड़ा दूगा, एचे कर भाई, चल्दी, बस, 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 टेड़ेंड आ चुका है, रिलाक्स, रिलाक्स, टेक इड़ेंड एजी, टेट समझाया पर आ गया, ये कौन है बताई है, शदी के सबसे बड़े महन आयक्षी, अमिता बच्चन जी, ग्रेट, अब ये कौन है, ये महान पिता श्री के महान सपुत्र श्री अभिशेक बच्चन जी, और इन्हें शौट फॉर में क्या बुलाते है, जूनियर बच्चन, करेक्ट, और बड़े बच्चन साहब को क्या बुलाते है, सब लोग जानते है, बिग बी, वेरे गुड, अब दिवान जी, इसे गौर से देखिए, ये अदिल शेख का सोशल मीडिय अकाउंट, वही अदिल शेख जिससे असीना मलिक शादी करने जा रही है, और ये उसके अबबा, अक्तर शेख, अब दिवान जी से ध्यान से देखिए, उसमें हमारे काम की चीज़ क्या है, देखी देखी, अरे सर, ये तो बच्चन जी का अरे सर, ये खुद को जूनियर भी बुलाता है, और अपने अबबा को, बिग बी, अरे तो दिवान जी, अब भी ये समझना कौन सी मुश्किल बात है, जो ये सब कुछ हो रहा है, वो कौन से बिग बी के इशारे पे हो रहा है, जाने के आदिल के पिता जी, लट्स गो बि अलो, जो खातुर, मतब, पुछ पाजी, चलिए, या इडिया हमा रही था, हमने ही अपने बेटे आदिल से कहा था, कि अगर उनकी शादी ऐसे चौसिना मलिक से हो जा जा दिया, तो हमारी पांच ओंलियां घीमे होगी, तब ही सोने पे सुहागा वाली एक बात हो गई, हम क्या था, आदिल पहुच गया, शादी की ओफर लेकर इनके पास, और इन्होंने हाँ भी कर दी, तो हमें लगा कि हमारा काम हो गया, हम समझ रहेते कि हम इने बेवकूफ बना रहे हैं, लेकिन बेवकूफ बन गया, क्या लगा आपको, कि पुलीस अगर महिला है, तो उसे ब अचानक हमारे सामने एक केले का छिलका आता है, और फिर कोई हीरो की तरह इंट्री लेता है हमी सम्हालने के लिए, कोई बात नहीं, हमने इन्हें benefit of doubt दिया, सोचा की coincidence हो सकता है, लेकिन फिर हमें शक हुआ भाई साब की speed से, कुछ जादा ही तेज थे ये, इंप्रेस करने म करवाने की जल्दी, और कॉफी हाउस में तो इन्होंने हदी कर दी, जानना पहचान और लेने लगे हमारी फोटो, जब हम इनके फोन में अपने फोटोस चेक कर रहे थे, तब इन्हें एक arms dealing से related message आया, जो हमने देख लिया, एनिवेज, इसके बाद फिर हमने इनके फोन मे एक tracker इंस्टॉल कर दिया, ताकि इनके फोन के messages हमारे फोन में भी आने लगे, उसके आगे जो हुआ ये आप अच्छे से जानते हैं, इने ढील देना, बात आगे बढ़ाना, शादी के लिए हाँ करना, ये सब इनके असली मकसत तक पहुँचने का एक नाटक था, लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि आप सभी ने बहुत आसानी से मान लिया, कि हम इस कार्टून से शादी करेंगे, हमें पता था, कि कोई और यकीन करे ना करे, लेकिन करिश्मा सिंग कभी इस बात पर यकीन नहीं कर सकती, पर अफसोस आप ने भी कर लिया, और पहुँच गई कॉफी शॉप हमारे इस रिष्टे को तोड़ने के लिए, वो तो अच्छा हुआ कि इस कॉफी शॉप में हम पहले से मौजूद थे, जी, सची है मैडम सर की हम यह आये थे आपका शादी दुडवाने, किस लिए, लेखें मैडम सर, हमारा जो मन मुटा वहना वो एक तरफ है, लेकिन थाने के लिए हमारा जो धरम है, हमारा जो फर्ज है, वो एक तरफ है, वो शत्रु महराज, हमारे सीनिर, अमर सर, यह सब उ करश मासिक, तो अब आप हमारी बात भी जुनें, हमारे अपसी मनमुटाव एक तरफ, हमारा काम करने का तरीका बलही कितना अलग क्यों नहों, आपकी इमानदारी पर और थानी के लिए अपके इस जजबे पर हमें कभी शक हो ही नहीं सकता. और अब एक शौकिंग न्यूज हम भी आपको देते हैं. हम कोई शादिवादी नहीं कर रहे हैं. आप बात करें तो फिर यह सब मतलब हमको समझ में नहीं आ रहे तो क्या? यह सब नाटक था. का? जी हां. हम जानबूच कर एस इंसान के पास रहना चाहते थे, यह से करीब से जांचना चाहते थे. जानने पर पता चला कि इन भाय साब को नहीं अम्मी ने भीजा है और नहीं अमर विद्रोही ने. सवाल यह उठता है कि फिर यह बिन मौसम की बरसात क्यों? क्यों यह इनसान हमारी पूरी जिंदगी पर कबजा करना चाहता है? लेकिन अपने बारे मे कुछ भी बताने को तयार नहीं. फिर हमें समझ में आया कि यह दरसल किसी और ही फिर आप में है. तुमारे फोन में जो हमने ट्रैकर इंस्टॉल किया था, उसी से हमें तुमारी आम्स डील के बारे में पता चला. हम तो तुम्हें उसी डील में पकड़ने वाले थे, लेकिन थांक्स टू मिस्टर अमर विद्रोही और उनकी दखल अंदाजी, आपने एंड मोमेंट पर शेडिूल चेंज कर दिया और एड्रेस भी. वन सेगेंड मिस मलीक, आप शायद भूल रही हैं, इन्हें यहां पकड़कर लाने वाले हमी है. जी, बहुत-बहुत शुक्रिया, लेकिन यह जो पूरा राकेट पकड़ा है, वो हमने पकड़ा है, और हमारी टीम ने. So, मिस्टर अमर विद्रोही, यह केस भी हम ही ने सॉल्व किया है. हम सब जानते हैं, हमारे पुलीस विभाग के एक टीम ने हमारे पुलीस विभाग का सर गर्व से उन्चा कर दिया है. प्रमानित कर दिया है कि हमारे पुलिस विभाग की टीम अपराद और अपराधियों के विर्द्ध कटिबद्ध है तो हम यहाँ परामंतरित करना चाहेंगे उस पुलिस अपसर को जिसने अपनी जान पर खेल कर अपनी जान की परवाह किये बिना अपनी सूझ भूच से इस ओपरेशन को लेड किया देखा दिवान जी हमने आपसे कहा था ने महिला पुलिस थाने वाले समझे ना समझे DSP सरसब जानते हैं अपना टाइम आ चुक है दिवान जी अब देखते रही है तो हम स्वागत करते हैं हसीना मलेक का देख लिया सर DSP सर अपको कितना मानते हैं आप समझते नहीं सर मैंने अपसे कहा था कि ये औरते हैं ना कभी हारती है और नाहीं कभी किसी को जीतने देती है मुबारक हो सर एक औरत से एक और हार आपको मुबारक देख लेंगे दिवान जी कोई बात नहीं जलो इस चीज से एक बात वच्छी हुई कि एक गधे के पल्ले पढ़ने से बच्पी अपनी हसीना मलिक अपनी हसीना मलिक? अरे अपनी मतलब अपने थाने की हसीना मलिक, तिवान जी और रही हार की बाद तो अभी बाजी खतम थोड़ी ना हुई है हार का बतलर लिया जाएगा पूरे इंट्रस्ट के साथ अब बाद तेखते जाएगे जस वेड़न वाच, खेल अभी बागी है मेरे दोस्त जैहिर जैहिर